हेलो दोस्तों, ट्रेडिंग न्यूज़ में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग TATA MOTORS लिमिटेड शेयर के बारे में बात करने वाले हैं। TATA MOTORS लिमिटेड शेयर की तरफ से कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स निकल के आ रही है, तो अभी हम लोग सारे अपडेट्स के बारे में जा, जानने की कोशिश करेंगे वन बाई वन। उसी के साथ साथ दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, अगर आप लोगों ने TATA MOTORS लिमिटेड शेयर के अंदर इन्वेस्टमेंट करके रखा हुआ है तो फटाफट आप लोगों को इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को TATA MOTORS से जुड़ी हुई हर छोटी सी बड़ी सारी अपडेट्स प्रोवाइड की जाती है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए TATA MOTORS में अगर आप लोग को फ्राइडे को देखेंगे तो 0.16% के आप लोगों के यहाँ पे TATA MOTORS के अंदर तेजी देखने को मिली हुई है और यहाँ पे TATA MOTORS आप लोगों को तीन सौ रुपए के लेवल को भी क्रॉस करता हुआ नजर आया है। इसी के साथ साथ देखेंगे काफी ज्यादा हैवी वॉल्यूम में यहाँ पे क्वांटिटी भी ट्रेड होते हुए नजर आ रही है। अगर आप देखेंगे तो तीन करोड़ पचास लाख बाईस हजार आठ सौ तिरसठ क्वांटिटी आप लोगों के यहाँ पे ट्रेड होते हुए नजर आई। और वहीं पे अगर डिलीवरेबल क्वांटिटी की बात कर ली जाए तो चौसठ लाख सात हजार पांच सौ सात क्वांटिटी आप लोगों के यहाँ पे डिलीवरी बेसिस पे उठाते हुए नजर आए, जो कि परसेंटेज ऑफ डिलीवरी में देखेंगे तो 18.35% का आप लोगों को यहाँ पे परसेंटेज में देखने को मिल रहा है। 52 वीक हाइक दोस्तों यहाँ पे TATA MOTORS ने 15 जून 2021 को बनाया था तीन सौ साठ रुपए पचहत्तर पैसे के आसपास। तो अभी चलिए यहाँ पे बात कर लेते हैं TATA MOTORS के जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स निकल के आ रही है उन अपडेट्स के बारे में। तो यहाँ पे दोस्तों जो पहली अपडेट निकल के आ रही है आप देख सकते हैं यहाँ पे सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, टाटा मोटर का अगर आप रिजल्ट उठा के देखोगे पिछले तीन साल का, तो दोस्तों आप लोगों को देखने को मिलेगा TATA MOTORS यहाँ पे तीन साल पहले लगातार कंसिस्टेंट बेसिस पे आप लोगों को प्रॉफिट जनरेट करता हुआ नजर आ रहा था। लेकिन अगर आप पिछले तीन साल को देखोगे रिजल्ट, तो TATA MOTORS आप लोगों को लगातार यहाँ पे जो प्रॉफिट जनरेट कर रहा था वो कहीं ना कहीं लॉस जनरेट करने लगा। अब जब ये लॉस जनरेट करने लगा तो दोस्तों इंटरव्यू हुआ, इंटरव्यू में पूछा गया कि भाई TATA MOTORS तीन साल से इतना ज्यादा लॉस क्यों कर रहा है, तो उनके सीईओ का कहना था कि भाई वो इलेक्ट्रिक व्हीकल पे ज्यादा फोकस कर रहे हैं और इलेक्ट्रिक व्हीकल की टेक्नोलॉजी पे वो पैसे ज्यादा खर्च कर रहे हैं, जिसकी वजह से टाटा मोटर की ये तीन साल से आप लोगों को लॉस देखने को मिल रहा है। तो अभी देखिए वो उन्होंने क्या बयान दिया कि इलेक्ट्रिक व्हीकल पे वो ज्यादा पैसे खर्च कर रहे हैं और उन्होंने ये भी बोला था कि आने वाला क्वार्टर जो रिजल्ट रहने वाला है आप समझ सकते हो, अगर एक बार हमको सही तरीके से टेक्नोलॉजी मिल जाती है इलेक्ट्रिक व्हीकल की तो अब आप समझ सकते हो TATA MOTORS अभी जो जैगवार और लैंड रोवर जिस तरीके की हम लोगों को यहाँ पे सेल्स दे रही है, डेफिनेटली ये जेएलआर से चेंज होकर दोस्तों टाटा मोटर की जो इलेक्ट्रिक व्हीकल रहेगी वो कब्जा कर लेगी और आप लोगों को क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे एक अच्छा प्रॉफिट TATA MOTORS में फिर से देखने को मिलने वाला है। तो इसी से रिलेटेड यहाँ पे इंपॉर्टेंट अपडेट निकल के आ रही है। आप देखिए Tata looks to raise one billion dollar, यानी कि हंड्रेड मिलियन डॉलर्स यहाँ पे इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए वो दोस्तों यहाँ पे फंड रेज करने वाले हैं, जिसकी अगर यहाँ पे इलेक्ट्रिक व्हीकल की बात कर ली जाए सेवन बिलियन डॉलर की यहाँ पे वैल्यूएशन आप लोगों को tata motors का इलेक्ट्रिक व्हीकल में देखने को मिलता है। तो कहीं ना कहीं ये बड़ी न्यूज़ आप लोगों को देखने को मिल रही है कि एक hundred billion, hundred million dollar ये टाटा मोटर यहाँ पे फंड रेज कर रही है। इलेक्ट्रिक व्हीकल के टेक्नोलॉजी पे और ज़्यादा काम करेगी। अगर इनको टेक्नोलॉजी में सक्सेस मिल जाती है तब आप ये समझ लो tata motors में एक अच्छी खासी तेजी आप लोगों को देखने को मिलेगी। बट इसका अगर दूसरा पहलू देखा जाए tata motors में, तो हम अभी चलेंगे आप लोगों को दिखाएंगे tata motors के ऊपर डेप्ट बहुत ज्यादा है, कर्जा बहुत ज्यादा है कंपनी के ऊपर, और कहीं अगर ये फेल हो जाते हैं तो कहीं ना कहीं tata motors में एक बड़ी मुसीबत साबित हो सकती है, क्योंकि इनके ऊपर ऑलरेडी इतना ज्यादा कर्जा आप लोगों को देखने को मिल रहा है। अभी वीडियो में बने रहिए, सभी चीजों को मैं डिटेल में बात करने वाला हूं। एक तो यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट अपडेट निकल के आ रही है शेयर होल्डर्स के लिए, दूसरा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट तो नहीं है बट मैंने सोचा आप लोगों के साथ बता देता हूं। अभी आप सभी को पता होगा टोक्यो के अंदर ओलंपिक्स हुआ था दोस्तों। वहां पर ओलंपिक्स में क्या हुआ था कि जो ब्रॉन्ज मेडल से रह गए थे दोस्तों, जो भारतीय हमारे यहाँ पे आ, क्या बोलते हैं उसको, भारतीय जो पार्टिसिपेट किए थे टोक्यो ओलंपिक्स में, वो फोर्थ आए, और अगर थर्ड आ जाते तो दोस्तों उनको ब्रॉन्ज मेडल मिल जाता, लेकिन वो फोर्थ आए तो ब्रॉन्ज मेडल से भी चूक गए, जिसकी वजह से यहाँ पे tata motors ने उनको प्रोत्साहित करने के लिए उनको यहाँ पे इंडिया में आने के बाद अल्ट्रोज गाड़ी उनको गिफ्ट करने के बारे में अनाउंस किया है। देखिए, Tata Motors to reward Indians who missed medal at Tokyo Olympics with Altroz. तो बेसिकली यहाँ पे अल्ट्रोज उन लोगों को यहाँ पे अल्ट्रोज की गाड़ियां मिलने वाली है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट नहीं थी, मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूं। तो अभी चलिए यहाँ पे tata motors का और ज्यादा डिटेल में मैं बात करूंगा। सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए 62% एनालिस्ट का मानना है कि भाई tata motors को आप लोगों को बाई करके चलना चाहिए। पी रेशियो की बात कर ली जाए 8.12 का पी रेशियो नेगेटिव में देखने को मिल रहा है। पीबी रेशियो की बात कर ली जाए 1.92 का देखने को मिल रहा है। सेक्टर पीई देखेंगे माइनस थ्री नाइनटी का और सेक्टर पीबी देखेंगे 5.09 का। वहीं पे अगर tata motors के डिविडेंड के बारे में बात किया जाए तो कोई भी डिविडेंड आप लोगों को देखने को नहीं मिल रहा है, क्योंकि हम सभी को पता है पिछले तीन साल से tata motors यहाँ पे कंसिस्टेंट बेसिस पे लॉस जनरेट कर रहा है। सेक्टर का डिविडेंड यील्ड देखेंगे तो 0.60% का आप लोगों को सेक्टर का डिविडेंड देखने को मिल रहा है। इसी के साथ साथ चलिए मैं आप लोगों को वो इंपॉर्टेंट पैरामीटर पे लेके चलता हूं जिसके बारे में मैं बात कर रहा था। देखिए मार्केट कैप देखेंगे एक लाख नौ हजार दो सौ पचास करोड़ का आप लोगों के यहाँ पे मार्केट कैप देखने को मिल रहा है। आरओई बहुत ज्यादा नेगेटिव में, डेफिनेटली तीन साल से टाटा मोटर लॉस जनरेट कर रहा है, तो आरओई भी आप लोग एक्सपेक्ट करके चल ही सकते हो कि भाई नेगेटिव ही देखने को मिलेगा। फेस वैल्यू की बात कर ली जाए दो रुपए का आप लोगों के यहाँ पे फेस वैल्यू देखने को मिल रहा है। इसी के साथ साथ कंपनी के प्रॉस के बारे में बात कर लूं तो जैसा कि उन्होंने बताया था कि भाई इलेक्ट्रिक व्हीकल पे वो टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे हैं, उनके सीईओ का कहना है कि भाई आने वाला जो क्वार्टर रिजल्ट रहने वाला है आप एक्सपेक्ट करके चल सकते हो काफी ज्यादा पॉजिटिव देखने को मिल सकता है। कॉन्स के बारे में बात कर लिया जाए, कंपनी का लो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो देखने को मिल रहा है। सेल्स ग्रोथ देखेंगे 1.76% आप लोगों को डाउन आता हुआ नजर आया है पिछले पांच सालों में। वहीं पे अगर आप तीन साल में देखेंगे तो आप लोगों को 27.49% का ही रिटर्न नेगेटिव में देखने को मिला है। मतलब कि आज से तीन साल पहले जिन लोगों ने यहाँ पे tata motors के अंदर इन्वेस्टमेंट की थी उनके पोर्टफोलियो में माइनस ट्वेंटी सेवन का रिटर्न शो हो रहा होगा। इसी के साथ साथ देखेंगे तो दोस्तों आप लोगों को बता दूं इंटरेस्ट कॉस्ट, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कंपनी के ऊपर इतना ज्यादा कर्जा हो चुका है कि इसके ऊपर जो लगने वाला इंटरेस्ट कॉस्ट है वो धीरे धीरे कैपिटलाइज होता हुआ नजर आ रहा है और कहीं ना कहीं ये चल के आगे tata motors के लिए बड़ी मुसीबत बन जाएगी अगर यहाँ पे इनको इलेक्ट्रिक व्हीकल में सक्सेसफुली यहाँ पे कामयाबी नहीं देखने को मिलती है। ऑटोमोबाइल सेक्टर में आप देखिए tata motors यहाँ पे नंबर वन पे देखने को मिल रहा है। क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में बात कर लिया जाए तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो जून 2021 के अंदर इनको जो नेट प्रॉफिट हुआ, नेट लॉस हुआ है, प्रॉफिट की तो बात ही छोड़ दीजिए, चार हजार चार सौ इक्यावन करोड़ का आप लोगों को नेट लॉस देखने को मिला। मार्च 2021 के अंदर देखेंगे तो सात हजार छह सौ पांच करोड़ का आप लोगों को यहाँ पे नेट लॉस tata motors के अंदर देखने को मिला है। इसी के साथ साथ दोस्तों मैं जो तीन साल की बात कर रहा था, अगर आप ध्यान से देखो 2019 में tata motors को लॉस हुआ, 2020 में देखोगे tata motors को यहाँ पे लॉस हुआ, फिर 2021 में देखोगे अगेन tata motors को लॉस हुआ तेरह हजार करोड़ का। और वहीं पे अगर 2018 के पहले आप tata motors के यहाँ पे नेट प्रॉफिट को देख लोगे तो कंसिस्टेंट बेसिस पे tata motors आप लोगों को यहाँ पे प्रॉफिट जनरेट करता हुआ नजर आ रहा था। बट यही तीन साल है tata motors जहां पर वो इलेक्ट्रिक व्हीकल पे ज्यादा फोकस कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल पे बिंदास यहाँ पे होके टाटा मोटर पैसे खर्च कर रहा है। तो अगर इनको कामयाबी मिल जाती है तो डेफिनेटली ये जो तीन चार साल का लॉस देखने को मिलेगा tata motors में वो एक ही साल के अंदर आप लोगों को रिकवर होता हुआ नजर आ जाएगा। बट इसका आप अपोजिट सिनेरियो भी लेके चल सकते हो कि अगर यहाँ पे टाटा मोटर कहीं ना कहीं फेल हो जाता है तो इसके ऊपर कर्ज बहुत ज्यादा होने वाला है। वो चीज मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाने वाला हूं। आप देखो यहाँ पे बोरोइंग्स टाटा मोटर को 2010 में देखेंगे तो 35,000 करोड़ का कर्जा देखने को मिल रहा था, जो कि लगातार इनका कर्जा बढ़ता चला जा रहा है। और अभी देखोगे तो एक लाख बयालीस हजार एक सौ इकतीस करोड़ का आप लोगों को कंपनी के ऊपर कर्जा देखने को मिल रहा है। 2020 में देखेंगे तो एक लाख चौबीस हजार सात सौ अट्ठासी करोड़ के आसपास आप लोगों को यहाँ पे कर्ज देखने को मिल रहा था। रिजर्व के बारे में बात कर लूं तो कंपनी नो डाउट यहाँ पे अपने फंड को इंक्रीज करते हुए नजर आ रही है। 2020 में देखेंगे तो इकसठ हजार चार सौ इक्यानवे करोड़ का फंड देखने को मिल रहा था, जो कि 2021 के अंदर यहाँ पे tata motors ने अपने फंड से कुछ पैसे निकाले और अभी देखेंगे तो चौवन हजार चार सौ इक्यासी करोड़ के आसपास आप लोगों को फंड देखने को मिल रहा है। तो ये सब चीजें आप लोगों को tata motors के अंदर ध्यान में रखनी चाहिए। अभी आगे बात कर लेते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में। तो अभी तक देखेंगे तो प्रमोटर्स लगातार इस शेयर के अंदर बने हुए हैं। ये मैं मार्च और जून के बीच में कंपैरिजन कर रहा हूं। एफआईएस की बात कर ली जाए, एफआईएस थोड़ा सा यहाँ पे माल को खरीदारी करते हुए नजर आए हैं।
परसेंट से 14.28 परसेंट देखने को मिल रहा है। डीआईएस की बात कर ली जाए, डीआईएस यहाँ पे थोड़ा बहुत शेयर्स को बिकवाली करते हुए नजर आए, 11.91 परसेंट से 11.47 परसेंट देखने को मिल रहा है। गवर्नमेंट अभी तक tata motors के शेयर को होल्ड करके चल रही है और वहीं पे पब्लिक की बात कर लूं 27.75 परसेंट से 27.69 परसेंट के आसपास शेयर को होल्ड कर रही है, मतलब कि थोड़ा बहुत यहाँ पे पब्लिक की तरफ से बिकवाली देखने को मिली हुई है। तो ये सब चीजें आप लोगों को ध्यान में रखनी चाहिए tata motors के अंदर। इसी के साथ साथ दोस्तों मैं tata motors में आप लोगों को बताना चाहूंगा टू एटी टू रुपीज का जो लेवल है tata motors के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह काम कर रहा है और वहीं से जो tata motors का अगला रेजिस्टेंस फेज होने वाला है दोस्तों वो चार सौ रुपए का होने वाला है। तो अगर आप लोग tata motors के शेयर को बाई करके रखे हैं तो कम से कम tata motors यहाँ पे आप लोगों को चार सौ रुपए का तो टारगेट देगा ही देगा, तो आप डेफिनेटली यहाँ पे tata motors को होल्ड करके चल सकते हो। अभी यहाँ पे देखना है दोस्तों कि आगे का जो रिजल्ट रहना है रहने वाला है tata motors का डेप्ट जो है वो कम होता हुआ नजर आता है या फिर और ज्यादा बढ़ता हुआ नजर आता है। अभी तो फिलहाल जो मैंने आप लोगों को न्यूज दिखाया उसमें वो भी डेप्ट अब जुड़ जाएगा, वो भी आप लोगों को कर्जा tata motors के अंदर देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों उम्मीद है आपको मेरी ये वीडियो पसंद जरूर आई होगी। पसंद आई होगी तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। अब हम आपसे अगले वीडियो में मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।